हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम फूल गोभी और आलू का सब्ज़ी बनाएंगे बहुत ही स्पेशल तरीके से, एकदम देखने में बहुत ही अच्छा और खाने में और भी अच्छा। तो गोभी को हम बड़े साइज़ में डंठल समेत काट लिए हैं और ये दो आलू है जिसे हम छील के बड़े बड़े साइज़ में काटे। एक हम टमाटर लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक लहसुन की गांठ और दो मीडियम साइज़ का प्याज लिए हैं। तो चलिए हम गैस पहले से हम चढ़ा दिए हैं और दो चम्मच के लगभग हम इसमें ऑयल डाले हैं। सबसे पहले तो हमें गोभी को फ्राई कर लेना है और इसको हल्का ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। बहुत ही अच्छे से इसे हमें फ्राई करना है ताकि हमारा को हमारा सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। आज जो हम सब्जी बना रहे हैं ना, इतना सुंदर कलरफुल सब्जी लगेगा ना, तो आप देख कर के दंग रह जाइएगा कि इतना टेस्टी और इतना कलरफुल सब्जी ये कैसे बन गया। तो बहुत ही एक सीक्रेट है, सीक्रेट चीज़ से हम आज एकदम कलरफुल बना रहे हैं। उसमें कोई काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं डालेंगे, बिल्कुल कलरफुल और बहुत ही परफेक्ट बनाएंगे। तो चलिए हम, मेरा तो गोभी फ्राई हो गया, अब आलू को भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो आलू को भी अच्छी तरह से हल्का ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है और मीडियम फ्लेम में ही हमें फ्राई करना है। हल्का हल्का इसे भूनते रहेंगे, चलाते रहेंगे और ये फ्राई हो जाएगा। तो देखिए ये कलर चेंज हो गया है। अब इसे और दो मिनट लगाएंगे तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से ये फ्राई हो जाएगा। तो देखिए और भी कलर चेंज हो गया, मतलब ये फिफ्टी परसेंट पक भी गया है और ये फ्राई भी हो गया है। अब इसे हम भी निकाल लेते हैं क्योंकि ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया। अब इससे ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। और इसका टेस्ट, इस सब्ज़ी का टेस्ट इतना स्वादिष्ट लगेगा ना कि आप एक बार खाइएगा ना तो बार बार आपको खाने का मन करेगा। और ये सब्ज़ी इतना स्पेशल तरीके से बना रहे हैं आज कि आप देखिएगा ना तो आपको खाने का बहुत मन करेगा। तो चलिए हम इसी ऑयल में हम हाफ चम्मच जीरा डालें हैं और ये खड़ा गर्म मसाला है, इसमें दालचीनी एक इंची और एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची। उसके बाद हम इसमें दो तीन लौंग और तेज़पत्ता डालेंगे और ये जब चटक जाएगा उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो प्याज को हम लच्छेदार लंबे पीसेस में हम काट लिए हैं और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हमें इसे भून लेना है। हल्का सा ये ब्राउन होता है तब तक हमें भूनना है। तब तक चलिए हम मसाला हम पेस्ट बना लेते हैं मसाले का। मतलब दो हरी मिर्च लिए हैं, आप जितना सा लेना चाहते हैं ले सकते हैं। और एक इंच हम अदरक का टुकड़ा लिए हैं और पाँच से सात लहसुन की कलियाँ। और ये बीट है, ये मेरा सीक्रेट था। तो बीट को हम इसमें डालेंगे। बीट से आपका सब्ज़ी का कोई टेस्ट अलग नहीं होता है और भी ज़्यादा टेस्टी और कलरफुल लगेगा, इतना अच्छा लगेगा देखने में। तो देखने में जब इतना अच्छा लगेगा तो खाने में सोचिए कितना अच्छा लगेगा। तो चलिए मेरा पेस्ट बनके तैयार हो गया, बहुत ही परफेक्ट पेस्ट बना है। एक तो विटामिन आपके शरीर में आएगा और ऊपर से ये कलरफुल रहेगा देखने में और खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट रहेगा। तो चलिए हमारा प्याज भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है तो इसमें मसाला हम डाल देंगे और मसाले के साथ प्याज को अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे और इसे हम हल्का हल्का भुनेंगे। उसके बाद हम इसमें हाफ चम्मच हल्दी पाउडर डाले हैं और टेस्ट के अनुसार से हम नमक डालेंगे। तो नमक डालते के साथ ये अच्छी तरह से ये पकेगा, हमारा प्याज यानी कि मसाला अच्छी तरह से हमारा पकेगा। तो हम इसमें टमाटर डाल देते हैं, जो हम टमाटर रखे थे ना उसे हम छोटे छोटे पीसेस में काट लिए हैं और इसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से अपना प्याज मसाला के साथ में हम इसे भुनेंगे। तो ये सूखा मसाला हम डाल रहे हैं, तो हाफ चम्मच जीरा पाउडर, हाफ चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच तीखी वाली लाल मिर्ची पाउडर। आप जितना तीखा पसंद करते हैं ना उस अनुसार से आप इसमें तीखा डाल सकते हैं। तो सभी को हम मिक्स कर देंगे। तो ये मसाला हमारा सूखा सूखा लग रहा है, इसीलिए हम थोड़ा सा हाफ कटोरा के लगभग हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। यानी कि इस मसाला को हमें भूनना है, जब तक ये अच्छी तरह से पक ना जाए तब तक हम इसे भुनेंगे। तो चलिए हम इसे ढक के कम से कम तीन चार मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम में हम पका लेते हैं। तो देखिए ये सॉफ्ट हल्का लग रहा है ना, हल्का हल्का सॉफ्ट हो गया। तो चार मिनट के बाद जब हम चेक कर रहे हैं ना तो ये बिल्कुल परफेक्ट सॉफ्ट टाइप का बन गया है। तो हम मसाले को तो हम पीसे नहीं हैं किसी चीज़ को, इसीलिए हम इसको ये आलू मैसर की तरह, आलू मैसर से अच्छी अच्छी तरह से हम इसको पीस लेंगे, जिससे कि ये बहुत ही अच्छा हमारा परफेक्ट पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए हम अब इसको अच्छी तरह से अपना गोभी और आलू में इसे मिक्स कर लेते हैं, यानी कि गोभी आलू को मसाले के साथ मिक्स करके इसे हम कम से कम दो से तीन मिनट तक हम इसे गोभी के साथ यानी कि मसाले के साथ गोभी आलू को पकाएंगे। तो ये मसाला अच्छी तरह से हमारा गोभी आलू में ये पक जाएगा, यानी कि मसाला जब इसमें जब भींग जाएगा ना गोभी आलू में तो और भी ज़्यादा इसका टेस्ट लगेगा। तो देखिए हम गोभी आलू को फ्राई कर लिए हैं मसाले के साथ और हम इसमें हाफ गिलास, आप जितना ग्रेवी देना चाहते हैं ना उस अनुसार से आप इसमें पानी डाल दीजिए। हम आधा गिलास पानी डाले हैं। तो अभी इसमें जब उबाल आ जाएगा उसके बाद हम इसे चलाते रहेंगे। अभी उतना ठीक से पका नहीं है तो हम इसके ऊपर से डाल देंगे हल्का सा गर्म मसाला और ये डाले हैं कसूरी मेथी, जिसको हम हाँ अच्छा से रोस्ट कर लिए, यानी कि गर्म करके हल्का सा रोस्ट कर लिए और इसमें मिला देंगे। ये तो पहले से पका हुआ था ही, तो इसे पकने में तो कोई लेट नहीं लगा क्योंकि पहले से भी पका, मसाले के साथ भी पका, तो ये अच्छी तरह से सब्जी हमारा पक के तैयार हो गया। ये बहुत ही परफेक्ट सब्जी बनता है इस तरह से। देखिए ये कितना कलरफुल लग रहा है ना, बहुत ही देखने में इतना स्वादिष्ट लग रहा है, तो सोचिए खाने में कितना स्वादिष्ट लगेगा। तो चलिए ऊपर से हम गार्निशिंग के लिए धनिया का पत्ता डाल देते हैं, इसे टेस्ट भी बढ़ेगा और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा।
तो आप जितना ग्रेवी चाहते हैं उस अनुसार से आप पानी डालिए। हम इसी तरह का ग्रेवी रखना चाहते थे। तो देखिए हमारा कितना परफेक्ट सब्जी बनाना। चलिए हम आपको सर्व करके दिखाते हैं ये कितना परफेक्ट, कितना स्वादिष्ट हमारा सब्जी बनके तैयार हो गया। तो चलिए हम इस सब्जी को खाने के लिए हम आज आपको एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी बनाना बताएंगे। तो इसके लिए हम एक कप आटा लिए हैं, ये गेहूं का आटा है और टेस्ट के अनुसार से उसमें हम नमक डालेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद हल्का हल्का पानी डाल करके हमें इसका डो लगाना है। तो हल्का हल्का पानी डाल करके उसके बाद इसका हम डो लगा देंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब ये बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम इसे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए हम रख देंगे। तो जब ये 10 से 15 मिनट के बाद आप जब देखिएगा तो ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट लगेगा ना। तो देखिए मेरा दस, दस मिनट हम रखें, इससे ज़्यादा नहीं रखें। तो देखिए एकदम सॉफ्ट लग रहा है ना। तो इसकी चलिए, चलिए हम इसका लोइयाँ काट लेते हैं। तो छोटे-छोटे पीस में लोइयाँ काट लेंगे। जानते हैं इस आटा को हम बहुत ही अच्छी तरह से इसे मैसे हैं और उसके बाद हम इसे 10 मिनट के लिए छोड़े थे। तो ये आटा जब इस तरह से बनाइएगा ना तो इसका रोटी बहुत ही परफेक्ट लगेगा, एकदम सॉफ्ट, एकदम मुलायम और बहुत ही अच्छी तरह से ये पकेगा। तो चलिए हम इसको बेल लेते हैं। इसे ना ज़्यादा मोटा बेलना है ना ज़्यादा पतला बेलना, एकदम परफेक्ट, एकदम इसका गोलाई देख रहा है, एकदम गोलाई परफेक्ट होना चाहिए। और इसका मोटाई और यानी कि बे जितना हम बेलते हैं ना परफेक्ट बेलना है। और तावा जब गर्म हो जाएगा, हल्का सा धुआं निकलने लगेगा, तब हम इसमें डालेंगे रोटी को। रोटी को डाल करके अलटाते पलटाते हुए जब नीचे के साइड में जब इस तरह से हो जाएगा उसके बाद हम पलटेंगे। उसके बाद पलट दीजिए, देखिएगा ये अपने आप फूल जाएगा, ना छूने का आपको ज़रूरत पड़ेगा ना ही ज़रा सा के लिए भी टच करने का ज़रूरत पड़ेगा। तो बिल्कुल परफेक्ट हमारा रोटी बन गया। देखिए कितना सुंदर फुला फुला ना परफेक्ट रोटी हमारा बन के तैयार हो गया। तो हम इस रोटी में घी लगाइए, बटर लगाइए, आपको जो भी लगाना है आप लगा लीजिए। ये इतना सॉफ्ट है, कुछ ना भी लगाइए तो भी ये चलेगा। इतना सॉफ्ट, इतना मुलायम ना कि आप अगर एक बार मेरी ट्रिक से बना करके देखिएगा ना तो खाते रह जाइएगा। तो चलिए हम इसमें घी लगा लेते हैं, तो घी से और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा। तो देखिए कितना सॉफ्ट है ना, कितना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ही मुलायम हमारा रोटी बन के तैयार हो गया। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन एक बार बताइएगा ज़रूर।